हेलो हेलो, आप सुन पा रहे हो? वाह, मैं बोल पा रहा हूँ, बहुत बढ़िया बात है। और हम दोनों अभी ज़िंदा हैं, ये और भी बढ़िया खुशी की बात है। और इन सारी बातों का क्रेडिट जाता है वाइब्रेशन को, ठीक है। वाइब्रेशन या आप इसे बोलते हो ऑक्सीलेशन, एक ही बात है। ये नहीं होता तो इसके बिना हम ये सारी बातें कर ही नहीं सकते। आप सुन पा रहे हो क्योंकि आपके ईयर के जो ईयर ड्रम है उनके वाइब्रेशन की वजह से मैं बोल पा रहा हूँ, क्योंकि मेरे माउथ के अंदर जो टंग का वाइब्रेशन हो रहा है उसकी वजह से, ठीक है। हम दोनों अभी इस कोरोना काल में ज़िंदा हैं क्योंकि हम दोनों का हार्ट बीट कर रहा है, यानी कि हार्ट के वाइब्रेशन की वजह से, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप समझ ही गए होंगे। ये हमारी लाइफ से तो रिलेटेड है ही है, जो हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम देने वाले हैं जेई या नीट का, उसके लिए पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये एक चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिंपल हार्मोनिक मोशन, जिसे शॉर्ट हम बोलते हैं SHM, ठीक है। SHM बेसिकली इस वाइब्रेशन का एक स्पेशल केस है। और वाइब्रेशन क्या होता है? वाइब्रेशन यदि मैं सिंगल टर्म में बात करूँ तो ये basically to and fro motion, to and fro motion को अपन क्या बोल देते हैं? वाइब्रेशन। और जब ये टू एंड फ्रो मोशन, जिसे आप वाइब्रेशन या ऑक्सीलेशन बोलते हो, रैपिड ऑक्सीलेशन को बेसिकली हम वाइब्रेशन बोल देते हैं, दोनों एक ही टर्म से, ठीक है। और इसके सिमिलर एक और टर्म्स आती है जिसे अपन बोलते हैं पीरियोडिक मोशन। दोनों को थोड़ा आराम से देख लेना, पीरियोडिक मोशन और ऑक्सीलेशन में हल्का सा ही डिफरेंस रहता है, ज़्यादा नहीं रहता है। पीरियोडिक मोशन के अंदर अपन बात करते हैं जब पार्टिकल का मोशन रिपीट होता है, जब पार्टिकल का मोशन रिपीट होता है एक इंटरवल के बाद में, रिपीट आफ्टर ए इंटरवल, तो हम बेसिकली उसे बोल देते हैं पीरियोडिक मोशन। जैसे सन के अराउंड अर्थ का मोशन एक टाइम के बाद में रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। आपका जो पेंडुलम का मोशन होता है वो आपके पास पीरियोडिक मोशन है। आपकी क्लॉक के जो मिनट वाला हैंड या सेकंड वाले हैंड की बात कर लो तो उसका मोशन बेसिकली पीरियोडिक मोशन होता है, क्योंकि एक इंटरवल के बाद में रिपीटेशन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो अपन यहाँ पे ऑक्सीलेशन और पीरियोडिक मोशन क्या है ये अपन देख चुके हैं। डिटेल में बात करेंगे कि ऑक्सीलेशन कब होता है, कैसे होता है, और इसका जो स्पेशल केस है सिंपल हार्मोनिक मोशन, इसकी मैथमेटिकल इक्वेशन कैसे रहेगी, कौन सी कौन सी टर्म्स यहाँ यूज़ हो रही है, उन सब में आपस में क्या रिलेशन है, अपन कैलकुलेट कैसे करेंगे, पूरा मैथमेटिकल एनालिसिस करेंगे इसी चैप्टर के अंदर। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको इस चैप्टर के अंदर बहुत कुछ सीखने को मिले। ये एक प्यारी सी सिचुएशन डिस्कस करते हैं। यहाँ पे हमारे पास तीन बॉल है ए बी सी, और इसको मैं एक इंक्लाइंड सरफेस जहाँ पे इसकी इंक्लाइनेशन ऊपर नीचे चेंज हो रही है, इसके हाइट वेरिएबल है, उस वेरिएबल हाइट वाली सरफेस मैंने रखी हुई ए बी सी, और तीनों को मैं यहाँ पे जैसे ही रिलीज करता हूँ, इसको मैं छोड़ देता हूँ, तब क्या होगा, आप बोलोगे तीनों बॉल जहाँ रखी है वहीं रह जाएगी, यानी कि रेस्ट पे है तो रेस्ट पे ही रहेगी। यदि बॉडी रेस्ट पे हो, रेस्ट पे कब रहती है, जब उस पर लगने वाला रिजल्टेंट फोर्स जीरो होता है from the Newton's first laws of motion. यदि बॉडी के पास वो रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहनी चाहिए in the absence of external forces. तो यहाँ पे ए बी सी तीनों के हालात देखते हुए ऐसा लग रहा है कि आप जैसे ही रिलीज करोगे वहीं रह जाएगी। तो ये तीनों बॉल बेसिकली इक्विलिब्रियम पे, इन पे लगने वाला रिजल्टेंट फोर्स जीरो है। यदि आप देखते हो जहाँ ये रखी हुई है ना, उस सरफेस की जो ढलान या इंक्लाइनेशन देखते हो तो वो जीरो है, एकदम फ्लैट सरफेस है, बराबर है। इस तरीके से देखो हॉरिजॉन्टल सरफेस है ना, जहाँ रखी हुई उसी जगह की बात कर रहा हूँ, उनके आसपास की गारंटी मैं नहीं लेता, बराबर है। लेकिन तीनों का इक्विलिब्रियम एक जैसा नहीं है, यानी कि तीनों की ज़िंदगी में अभी शांति है, लेकिन एक जान एक जैसी शांति नहीं है। कैसे? यदि आप एक को थोड़ा सा भी डिस्टर्ब करके देखो, एक को आप थोड़ा सा भी राइट या लेफ्ट के साइड में, जैसे एक को मैं राइट साइड में शिफ्ट करता हूँ, इधर थोड़ा आगे शिफ्ट करके छोड़ता हूँ तो ए वापस आ जाता है अपनी पोजीशन पे, यानी कि इसको अपनी स्टेट पे या जहाँ रखा हुआ था उस जगह से लगा हुआ है। इवन आप अपोजिट डायरेक्शन में शिफ्ट करके देख लो, ये वापस आ जाएगा। लेकिन बी के हालात वैसे नहीं है। बी को आप हल्का सा भी डिस्टर्ब करके देखो तो बी हमेशा हमेशा के लिए चला जाएगा नाराज होके, जैसे इंतजार ही कर रहा था कोई मेरे को छेड़े और गुस्सा करके हम चले जाए, यही हालात हो रही। और सी की बात करें तो सी को तो भाई किसी बात से फ़र्क ही नहीं पड़ता, थोड़ा सा आगे ले जाके छोड़ दो वहीं रह जाएगा, थोड़ा पीछे ले जाके छोड़ दो वहीं रह जाएगा। ये ना नाराज हो रहा है ना इसको लगा हुआ है, ठीक है, ये इन चीज़ों से बहुत ऊपर उठ चुका है सी, बराबर है। ए बी सी तीनों ही हमारे पास इक्विलिब्रियम पे थे, लेकिन इन तीनों का इक्विलिब्रियम एक जैसा नहीं है। क्यों नहीं है ये समझ में आ गया होगा। और जो ए का इक्विलिब्रियम है इसे अपन बोलते हैं स्टेबल इक्विलिब्रियम।
स्टेबल इक्विलिब्रियम, क्योंकि यदि आप ए को डिस्टर्ब करते हो तो ए वापस वहीं आ जाता है, और जो बी का इक्विलिब्रियम है वो बेसिकली अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है। बी को आप डिस्टर्ब करो, बी वाली बॉल वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे नहीं आएगी, उसको उस जगह से कोई लगाव नहीं है। और क्यों नहीं, ये सारी चीज़ आप देख के बता सकते हो भाई बी आपके पास एकदम एक्सट्रीम हायर पॉइंट पे बैठा है, यानी कि मैं इसे ग्रेविटी के पॉइंट ऑफ व्यू से समझना चाहूँ तो हाईएस्ट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, और जैसे आप डिस्टर्ब करते हो नेचुरल टेंडेंसी होती है higher potential energy to lower potential energy motion होना, तो उस जगह से दूर मोशन हो रहा है, it is moving away from the equilibrium position, ठीक है। और जहाँ पे भी रखा हुआ है वो बेसिकली मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी वाली पोजीशन है, है या नहीं, इस वजह से ये अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है। ए की हालात थोड़ी अलग है। ए की जो पोटेंशियल एनर्जी जहाँ ए रखा हुआ है वहाँ की पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है अपनी सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में, लेफ्ट या राइट में देखो तो। तो जैसे आप बॉल को राइट साइड में शिफ्ट करते हो, नेचुरल टेंडेंसी होती है higher energy to lower energy, और ए लोअर पोटेंशियल एनर्जी वाली लोकेशन है तो ये ऑटोमेटिकली बॉल वापस आ जाती है इस लोकेशन पे। इस वजह से आपके पास ए स्टेबल इक्विलिब्रियम वाली पोजीशन पे। अब जैसे तुम यहाँ से रिलीज करोगे ना तो बॉल आप पास हायर पोटेंशियल टू लोअर पे आएगी, तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी कम होगी, और जितनी एनर्जी कम होगी that will convert into kinetic energy. तो इस ए पोजीशन पे पार्टिकल के पास कुछ स्पीड आ जाएगी जिससे वो अपने आप को रोक नहीं पाएगा और अपोजिट साइड में चलने लग जाएगा from lower to higher potential energy, जिससे उसकी अगेन स्पीड कम होगी और दूसरे एंड पे जैसे स्पीड जीरो होगी रुक जाएगा और यू टर्न लेके वापस आएगा। इस तरीके से पार्टिकल यहाँ पे ऐसे ऑक्सीलेट करता हुआ नजर आएगा, ऐसे, बराबर है। यानी कि पार्टिकल को जब भी आप स्टेबल इक्विलिब्रियम से डिस्टर्ब करोगे या उसके आसपास छोड़ दोगे तो पार्टिकल हमेशा ऑक्सीलेट करेगा। कहाँ से? स्टेबल इक्विलिब्रियम वाली पोजीशन से। और स्टेबल इक्विलिब्रियम बोले तो मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी वाली लोकेशन, ठीक है। तो ऑक्सीलेशन कब होगा ये समझ आ गया, जब पार्टिकल को आप स्टेबल इक्विलिब्रियम से डिस्टर्ब करोगे या उसके आसपास रिलीज करोगे, बराबर है। उम्मीद करता हूँ ये समझ आया कि ऑक्सीलेशन कब होगा। मैंने अभी SHM word नहीं बोला, बस यही बोला कि ऑक्सीलेशन होगा, ठीक है। अब आगे देखें, SHM हमारे पास एक स्पेशल केस होगा ऑक्सीलेशन का, जहाँ पे ये जो मेन पोजीशन है जिसके अबाउट ये ऑक्सीलेट करे, जिसे आप मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी वाले हम बात कर रहे थे, इसीलिए आप एक्स डिस्टेंस डिस्प्लेस करते हो और वापस इस पर एक फोर्स लग रहा है टुवर्ड्स द मेन पोजीशन, जिसे आप रीस्टोरिंग फोर्स बोल रहे हो। If that restoring force is directly proportional to its displacement and opposite to the direction of displacement, ये कंडीशन यदि सेटिस्फाई हो रही है तो उस पर्टिकुलर SHM को मैं बोल दूंगा, उस पर्टिकुलर ऑसिलेशन को अपन क्या बोल देंगे, SHM। तो हम आगे से याद रख सकते हैं कि हमारे पास SHM की जो नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन होगी ना, वो यही होनी चाहिए कि पार्टिकल पे लगने वाला रीस्टोरिंग फोर्स, यानी force which is acting towards the mean position, mean position बोले तो मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी वाली position, that is directly proportional to its displacement from the mean position and in opposite direction. ये basically displacement from mean position लिख रहा हूं मैं, displacement from mean position, mean position यानी कि आपके पास मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी वाली बात कर रहा हूं, मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी। उस लोकेशन से कितना डिस्प्लेसमेंट है, तो आपको ये पता लग रहा है कि ये, ये बता रहा है कि आपका जो फोर्स लग रहा है वो पार्टिकल को वापस मेन पोजीशन पे लाएगा, ठीक है। और यहाँ पे काम करता हूँ मैं, एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट मान लेता हूँ, ठीक है। प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट मैंने के मान लिया, तो ये इस तरीके से लिख दूँ के माइनस एक्स। और यदि पार्टिकल का ये जो ट्रांसलेशनल मोशन हो रहा है, इस वजह से ये जो फोर्स है इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ, mass multiply by acceleration of particle, ठीक है। ये कितना आ जाएगा, minus K times X vector, चलेगा। मैं इसे ऐसा भी लिख दूँ तो आप बुरा नहीं मानोगे, that A vector is basically minus K upon M X vector, चलेगा। तो एक्सेलरेशन के फॉर्म में भी आप ऐसे लिख सकते हो, याद रखना एक्सेलरेशन और डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में, या फिर बोलो force and displacement opposite direction में, ठीक है। मैं इसे चाहूँ तो एक्सेलरेशन को ऐसा भी लिख सकता हूँ डबल डिफरेंशियल के फॉर्म में। यदि आप डिस्प्लेसमेंट को दो बार डिफरेंशिएट करोगे टाइम के रिस्पेक्ट में तो भी एक्सेलरेशन आ जाएगा। इस बार इधर वाले पार्ट को मैं इधर ला रहा हूँ, तो K upon M X is equal to zero, ये भी चलेगा। ये हमारे पास स्टैंडर्ड डबल डिफरेंशियल इक्वेशन है और इसका एक स्टैंडर्ड सॉल्यूशन होता है, मैथमेटिक्स में आपने पढ़ा होगा, ठीक है। यदि कोई भी इक्वेशन इस फॉर्मेट में, तो मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पे जो x होगा वो बेसिकली एक साइनोसोडल कर्व होना चाहिए। X क्या होना चाहिए, x और t के साथ एक साइनोसोडल कर्व होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से x is equal to a Sine omega t plus phi. इसका जो सॉल्यूशन आता है ना डबल डिफरेंशियल इक्वेशन का, वो हमेशा एक साइनोसोडल आपके पास फंक्शन आएगा। तो मैं यहाँ से बता सकता हूँ एस इस एक्स की वैल्यू इस तरीके से आनी चाहिए। फिर भी यदि आपको भरोसा नहीं हो रहा, नहीं नहीं सर एक्स तो ऐसा नहीं आना चाहिए, एक काम करना आप इसे दो बार इंटीग्रेट कर देना तो ये एक्स की वैल्यू हो जाएगी। फिर भी मज़े नहीं आ रहे हैं तो ये जो एक्स जो हमने बताया ना ये आंसर आएगा, इसको आप दो बार डिफ्रेंशिएट कर देना वापस वहीं आ जाएंगे, ठीक है। और इसे कई बार मैं इसी फॉर्मेट में भी लिख देता हूँ इस इक्वेशन को, d square x upon d t square, इस पूरे को है ना ओमेगा स्क्वायर बोल देते हैं, के अपॉन एम को, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने ओमेगा लिखा है उसकी वैल्यू आपको पता चल गई होगी। ओमेगा कितना होगा, अंडर रूट के अपॉन एम, ठीक है। ओमेगा की वैल्यू में कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, एक्स क्या था, बेसिकली डिस्प्लेसमेंट था ना, तो यहाँ पे ए क्या आ जाएगा, A is basically maximum value of x. A क्या है, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एक्स, यही हो रहा है। अरे ए आपके पास एक्स की मैक्सिमम वैल्यू आएगी या मिनिमम वैल्यू, मैक्सिमम बोलूँ या मिनिमम बोलूँ एक ही बात है, मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू ऑफ एक्स। और एक्स हमारे पास क्या है, डिस्प्लेसमेंट। एक्स क्या है, वो है हमारे पास डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम मीन पोजीशन, ये लिया था आपने, तो मीन पोजीशन से डिस्प्लेसमेंट है, तो मीन पोजीशन से जो मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू होगी उसी को अपन बोलेंगे ए, और इसको अपन आगे से बोलेंगे एम्पलीट्यूड। ए क्या होगा हमारे पास, ए होगा एम्पलीट्यूड। और यहाँ से आपको पता चल रहा होगा कि पार्टिकल की ये सपोज मीन पोजीशन है, तो इधर आप पास मैक्सिमम ए डिस्टेंस तक चला जाएगा और अपोजिट साइड में मैक्सिमम ए डिस्टेंस पे चला जाएगा, उससे ज़्यादा दूर नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये दो आपके पास एक्सट्रीम पोजीशन आ गई जहाँ तक पार्टिकल जाके यू टर्न लेगा इस तरीके से। तो ऐसे पार्टिकल का टू एंड फ्रो मोशन होगा। समझ में आ रही बात आपको? इस तरीके से पार्टिकल का टू एंड फ्रो मोशन होगा। ये हमारे पास मेन पोजीशन आ गई, बराबर है। अच्छा, यहाँ पे अब ए क्या है ये तो समझ में आ गया, इसके अलावा ओमेगा फाई ये सब चीज़ें क्या है उनको भी समझते हैं। क्या ये अपन को आंसर हमेशा इसी फॉर्मेट में आएगा क्या, A sine omega t plus phi? क्या मैं A cos omega t plus phi लिख सकता हूँ क्या? एक ही बात है। आप sine omega t plus phi लिखो या कॉस लिखो, एक ही बात है। ये जो अपन फाई मान रहे हैं ना, ये उन चीज़ों को एडजस्ट कर लेगा, ठीक है। ये जो अपना पूरा वैल्यू लिखा है ना, यहाँ पे मैंने जो ये लिखा है ओमेगा टी प्लस फाई, इस पूरे को अपन बोलते हैं फेज।
क्या बोलते हैं? फेज। और यही बेसिकली डिसाइड करता है कि पार्टिकल की पोजीशन का है। यही फेज डिसाइड करेगा एग्जैक्टली पार्टिकल किसी मोमेंट पे कहाँ है। ये हमेशा कौन बताता है? फेज बताएगा कि किसी पर्टिकुलर मोमेंट पे पार्टिकल कहाँ है, उस पार्टिकल की लोकेशन बताएगा, बराबर है। और जैसे ही मैं यहाँ पे टी ज़ीरो पुट कर देता हूँ, ये क्या बन जाता है हमारे पास? ओनली फाइव बन जाएगा। तो इसे अपन बोलते हैं इनिशियल फेज। क्या बोलते हैं? Initial phase. ये आप पास फाइव की वैल्यू डिसाइड करेगी कि ये ग्राफ स्टार्ट कहाँ से होगा, ठीक है। आप इसकी जगह साइन लो कॉस लो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने यदि साइन लिया है कॉस लिया है, वो फाइव उसके अकॉर्डिंग अपनी वैल्यू मॉडिफाई कर देगा और सारा माजरा आपके पास एडजस्ट होके मिलेगा, ठीक है। तो ये बेसिक आपको नॉलेज समझ में आई ना। मैंने यहाँ से बात की थी कि ये हमारे पास एस एच एम की नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन है। यहाँ से मैंने देखा था कि भाई एक्सेलरेशन क्या लिख सकते हैं, और फिर मैंने एक्सेलरेशन को डबल डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म में लिख दिया था, जिसका स्टैंडर्ड सॉल्यूशन ये होता है। यहाँ पे एक्स हमारे पास क्या आ रहा था? डिस्प्लेसमेंट आ रहा था पार्टिकल का, जो कि एक साइनोसॉइडल फॉर्म में आएगा, ठीक है। यदि किसी को भरोसा नहीं हो रहा है कि नहीं साइनोसॉइडल नहीं आएगा, तो उसका एक तरीका मैंने बता दिया था कि आप इंटीग्रेट कीजिए दो बार, ये इक्वेशन बन जाएगी। या फिर एक काम कर लो, इस आंसर को दो बार दोबारा डिफ्रेंशिएट करो, वापस ऊपर वाली इक्वेशन आ जाएगी। एक ही बात है, आपको जैसा बढ़िया लगे वैसा करके देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने ओमेगा किसको माना है, ये हमारे पास ओमेगा स्क्वायर के अपॉन एम को बोला है, और जो मैं एक्स के साथ यहाँ रहेगा ना, उसका अंडर रूट ही यहाँ आएगा, ठीक है। और ये जो मैं ओमेगा लिख रहा हूँ, यहाँ पे ओमेगा टी प्लस फाइव को फेज बोलते हैं, फाइव इनिशियल फेज है, और ये जो हमारे पास ओमेगा है, this is called angular frequency. क्या बोलते हैं इसे? Angular frequency. आप डायमेंशनली भी चेक कर सकते हो, ये आपके पास एंगुलर फ्रिक्वेंसी की ही डायमेंशन आ रही है, ठीक है। डायमेंशन क्या आ रही है इसकी? रेडियन पर सेकेंड। कैलकुलेट कर लो, यही आ रहा है ना, इसे हम बोलते हैं एंगुलर फ्रिक्वेंसी, बराबर है। और साइनोसॉइडल ग्राफ आपके पास एक टाइम पीरियड के बाद में रिपीटेशन स्टार्ट हो जाता है, हाँ है ना। जैसे ही हमारे पास इस ओमेगा टी की वैल्यू ट्वाइस ऑफ पाई की इक्वल होगी, रिपीटेशन शुरू हो जाएगा, यानी कि ओमेगा टी जैसे ही टू पाई की इक्वल होगा, उस मोमेंट पे जो टी होगा that is called time period. तो मैं टी कितना लिख सकता हूँ? टू पाई अपॉन ओमेगा। इसे बेसिकली कैपिटल टी से अपन लिखते हैं टाइम पीरियड। क्या बोलते हैं? Time period.
टाइम पीरियड, ठीक है, यानी कि कितने टाइम इंटरवल के बाद में रिपीटेशन शुरू होता है। साइन वाला अगर आप हर टू पाई एंगल का रिपीटेशन शुरू होता है तो जैसे ये पूरी वैल्यू फेज टू पाई से चेंज होगा ये नज़र आ जाएगा, बराबर है। अब फाई तो टाइम के साथ चेंज नहीं होगा ना, तो ये ओमेगा टी की वैल्यू जैसे ही टू पाई आएगी, टू पाई फोर पाई, ये जो इंटरवल आ रहा है ये बेसिकली आपके पास एक टाइम पीरियड के इक्वल होगा जहाँ पे रिपीटेशन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो टाइम पीरियड क्या है ये भी समझ में आया, क्योंकि ऑक्सीलेशन अपन यही बोले थे ना, पार्टिकल इस तरीके से मेन पोजीशन के अबाउट ऑक्सीलेट करेगा, ये हालात बता रहे थे ना कि ये जो अपन ने लिया था इस तरीके से, मैंने कहा यहाँ पे पार्टिकल हमारे पास इस तरीके से जाएगा, ऊपर गया फिर वापस नीचे आया, इधर ऐसे। तो एक टाइम पीरियड यानी कि जब आप पास पार्टिकल का मोशन रिपीटेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं ये भी बोल सकता हूँ कि जो SHM है, SHM के अंदर पार्टिकल आपके पास ऑक्सीलेट भी कर रहा है, प्लस पार्टिकल का जो मोशन है वो पीरियोडिक मोशन भी है, बोल सकते हैं ना। तो पार्टिकल का मोशन पीरियोडिक भी होगा और पार्टिकल ऑक्सीलेट भी करेगा, ठीक है। लेकिन यदि कहीं पे पीरियोडिक है और ऑक्सीलेशन है तो गारंटी नहीं कि hundred percent SHM होगा। SHM की नेसेसरी और सफिशिएंट कंडीशन तो यही रहेगी, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास यदि पार्टिकल का ऑक्सीलेटरी और पीरियोडिक मोशन होना नेसेसरी है SHM के लिए, लेकिन ये सफिशिएंट कंडीशन नहीं, इस बात का ध्यान रखिएगा। और टाइम पीरियड के बिल्कुल अपोजिट एक और चीज़ आती है जिसे आप बोलते हो फ्रिक्वेंसी। क्या बोलते हो? फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी क्या डिफाइन होती है? वन अपॉन टाइम पीरियड, जिसे आप एफ से लिखते हो, ठीक है। या फिर ये बोल देते हो कि एक सेकेंड के अंदर कितने आपके पास साइकिल पूरे हुए, number of cycle in one second, number of cycle in one second, इसी को अपन क्या बोलते हैं? फ्रिक्वेंसी। आप यूनिट चाहो तो लिख सकते हो वन अपॉन सेकेंड या हर्ट्ज, ठीक है। आप यदि यूनिट की बात करोगे तो आप फ्रिक्वेंसी की यूनिट लिख सकते हो वन अपॉन सेकेंड, या फिर इसी को अपन बोलते हैं हर्ट्ज, ठीक है। ये सारी चीज़ें वैसे आप हल्के हल्के देख के आए हो फ्रिक्वेंसी वगैरह, कहाँ देखी आपने? साउंड वाला चैप्टर पढ़ा होगा नाइन्थ क्लास में तब, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये जो बेसिक आपके पास एनालिसिस था SHM का, ये आपको समझ में आया। और इसके रिगार्डिंग और भी अपन मैथमेटिकल एनालिसिस करेंगे, लेकिन अपन अभी हाल फिलहाल जो मैंने बताया वो इतना ही बताया कि आप पास ऑक्सीलेशन क्या होता है, पीरियोडिक मोशन क्या होता है और SHM क्या होता है, और SHM कब होगा और ऑक्सीलेशन कब होगा, ठीक है। समझ में आ रही बात? बहुत बढ़िया।